Hello everyone, you are welcome back to class. आज हम बात करने वाले हैं पुरस्कारों के बारे में। जो भी पुरस्कार भारत में मिलते हैं उनको बारे में हम डिस्कस करेंगे। सारे पुरस्कार हम लोग देखने वाले हैं और कौन-कौन से ईयर में ये सारे पुरस्कार मिले हैं और इनके बारे में आप लोगों को क्वेश्चंस, क्या-क्या क्वेश्चंस आप लोगों के बनते हैं उनको हम डिस्कस करेंगे और कीवर्ड्स को बाहर निकालेंगे जहां से आप लोगों के क्वेश्चंस बनते हैं। तो आप लोगों को क्या करना है, एक सीरीज में आ, लिखते हुए चलना है कीवर्ड्स को और बाद में हो सके तो आप उनके लिए कार्ड्स बना लीजिए, आपको हमेशा के लिए याद हो जाएंगे, आपके लिए एक एक्टिविटी हो जाएगी और ब्रेन को एक जो आपका एक पढ़ाई का जो रिदम होता है उस बोरिंग रिदम से भी टूट जाते हैं। तो ये आप लोगों को एक पहली एक्टिविटी तो है, आप लोगों को लिस्ट बनाते हुए चलनी है कि कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं और फिर उन सभी के आप लोगों को कार्ड्स बनाते हुए चलना है। तो चलिए शुरू करते हैं। भारत रत्न। भारत रत्न ये क्या है, जैसे कि आप लोगों को पता चल गया कि भारत रत्न जो शीर्षक का शाब्दिक अर्थ है उसका शाब्दिक अर्थ पूछा जा सकता है कि इसको भारत का गहना, क्योंकि रत्न मीन्स ही क्या होता है, आप गहने से ले सकते हैं गहना, ठीक है। ये भारत का क्या है, सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार। ध्यान दीजिए यहाँ पे क्या लिखा हुआ है, सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार। अगर आपको सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार पूछा जाए तो आप लोगों का क्या है, भारत रत्न है। भारत रत्न सर्वोच्च स्तर का प्रदर्शन करने वाले असाधारण व्यक्तियों को दिया जाता है। अब क्वेश्चन आता है कि सबसे पहली बार इसको कब दिया गया था, तो 1954 में दिया गया था और मूल रूप से यह उन कलाकारों को दिया जाता है जिनकी देखिए जो कला में हो, विज्ञान में हो, साहित्य या सार्वजनिक सेवा में उत्कृष्ट उपलब्धियां होती हैं जिनके। लेकिन 2011 में अब बात आती है कि कब इसको बदला गया, ठीक है। तो 2011 में क्या किया गया, इसमें थोड़ा सा चेंज किया गया। कीवर्ड्स आप लोग लिखते चलिए, ठीक है। सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है 1954 आप लोगों को लिख लेना है, दिसंबर टू थाउजेंड इलेवन लिख लेना है, ठीक है। मानव प्रयास के किसी भी क्षेत्र को शामिल करने के लिए मानदंड का विस्तार किया गया था। कब किया गया था, 2011 में। प्रधानमंत्री भारत की, अब इसकी जब सिफारिश होती है, अब सिर्फ आपको इसमें कीवर्ड लिख लेना कि जो सिफारिश है वो कहाँ कहाँ से होती है। तो प्रधानमंत्री क्या करते हैं, राष्ट्रपति को सिफारिश करते हैं जो पुरस्कार के लिए किसी विशेष वर्ष में तीन से अधिक लोगों को नहीं चुनते हैं। तो आप लोगों को ध्यान रखना है। फिर कीवर्ड है आपका थ्री पीपल। इसमें कोई पैसा नहीं दिया जाता है, लेकिन इसको जब आ, किसी को दिया जाता है तो उसका जो शेप होता है, यहाँ पे ये भी याद रखना आपको कि कौन से पेड़ के पत्ते के आप लोगों ने देखा भी होगा, ठीक है, कि हार्ट शेप टाइप रहता है, ठीक है। तो इसमें आपको क्या कर लेना है, पीपल के पत्ते के आकार का एक पदक दिया जाता है और उसके साथ एक प्रमाण पत्र भी दिया जाता है, मीन सर्टिफिकेट भी आपको मिलेगा। यहाँ पे लिखा हुआ है भारत रत्न पाने वालों को सातवां स्थान दिया जाता है भारतीय वरीयता क्रम में। जब हम ऑर्डर ऑफ प्रेसिडेंस की बात करते हैं कि सातवां स्थान कौन सा है, तो पहला जो स्थान मीन्स इसका ये मतलब नहीं है कि कोई ऊंचा नीचा है, ठीक है। लेकिन क्या है कि एक प्रोसेस होता है गवर्नमेंट में, जब कहीं कोई एक सेरेमनी होती है, आप समझिए कि कोई सेरेमनी वगैरह होती है, तो जैसे school का अगर हम क्रम देखें तो क्या किया जाता है, जब हम किसी को एड्रेस करते हैं school वगैरह में, तो वहाँ पर क्या होता है, हम प्रिंसिपल सर से स्टार्ट करते हैं, फिर उसके बाद जितना नीचे को क्रम आता जाता है। तो इसी तरह से क्या होता है, एक जब हम सार्वजनिक जगह पर होते हैं तो सरकार को भी क्या करना पड़ता है, एक ऑर्डर ऑफ प्रेसिडेंस या हम कहें वरीयता क्रम निर्धारित करना पड़ता है। तो उसमें एक वरीयता क्रम है, उसमें सबसे पहले आप देख लीजिए कि राष्ट्रपति है, ठीक है, फिर वाइस प्रेसिडेंट आ जाते हैं, फिर प्राइम मिनिस्टर आ जाते हैं, फिर गवर्नर्स आ जाते हैं, फिर उसके बाद आते हैं फॉर्मर प्रेसिडेंट्स, जो फॉर्मर जो प्रेसिडेंट्स रहेंगे वो आएँगे, फिर डिप्टी प्राइम मिनिस्टर आते हैं, उसके बाद आते हैं chief justice of India, speaker of Lok Sabha, ठीक है, कैबिनेट मिनिस्टर्स आते हैं सेवन्थ में। तो जो सेवन्थ वाला आपका रैंक होगा, ठीक है, सेवन्थ, ये दोनों मैंने एक साथ लिख दिए शायद एक दो, तो यहाँ पे सेवन्थ जो रैंक होगी ना आपकी, तो वो सेवन्थ रैंक किसकी होगी, जिनको भारत रत्न मिला होगा। मीन्स अगर कहीं सार्वजनिक जगह पे ये लोग सब बैठे हुए हैं तो सेवन्थ रैंक पे इन लोगों को क्या किया जाएगा, एड्रेस किया जाएगा, बुलाया जाएगा। तो इस तरह से आप लोगों को ये पता होना चाहिए कि पूछा जाएगा, क्वेश्चन ये पूछा जाएगा कि भारतीय वरीयता क्रम, तो कीवर्ड क्या है आपका। आप जब आप नोट्स बना रहे हैं या आप कार्ड्स बना रहे हैं तो आप क्या करेंगे कि कीवर्ड्स, मैंने आपको जब कोर्स में मैं पढ़ा रहा हूँ तो मैं आप लोगों को कॉन्टिन्यूस कह रहा हूँ कि कार्ड्स बनाइए, ठीक है। कार्ड से होता क्या है कि कई बार हमें नहीं पढ़ने की इच्छा हो रही होती है, हमारी मतलब चाहे कुछ भी कहे इंसान है, कभी फ्रस्ट्रेशन होता है, कभी बहुत ज़्यादा थॉट्स आ रहे होते हैं कि होगा नहीं होगा हमारा, या सिलेक्शन के लिए आदमी सोचने लगता है, या कई बार हमारी प्रेपरेशन उतनी अच्छी नहीं चल रही होती। तो कार्ड्स एक ऐसी चीज़ है कि कभी भी निकालो, अपने 50 कार्ड्स निकालो, जाके आप छत पे बैठ जाइए, आराम से बैठ के कहीं पे पेड़ के नीचे बैठ के अपने 50 कार्ड्स कर लीजिए, उससे आपका माइंड बिल्कुल फ्रेश हो जाता है। और उसे और दूसरी चीज़ मैंने आप लोगों को एक चीज़ बताई है हर बार कि आप लोगों को रटना बहुत ज़्यादा है, जितना आप रटेंगे उतना ज़्यादा आपका कॉन्फिडेंस हाई होता चला जाएगा। आप ट्राई करके देखिए, 10 दिन पढ़ते पढ़ते आप खूब रटिए चीज़ों को, ठीक है। अगर आपको एलटी निकालना है तो आपको रटना बहुत ज़रूरी है। संविधान के 18(1 में जो अनुच्छेद 18(1 है, 18(1 के अनुसार पुरस्कार का उपयोग प्राप्तकर्ता के नाम के उपसर्ग और प्रत्यय के रूप में नहीं किया जा सकता है। मीन्स जैसे सपोज करो मुझे मिल गया तो मैं यहाँ पे मीन्स अपना नाम जैसे मैंने लिख दिया कौशिक, और कौशिक और पीछे मैंने अपने वो एक कास्ट टाइप यूज कर लिया भारत रत्न, ठीक है। तो इस तरह से मैंने इस तरह से यूज नहीं किया जा सकता है, ये आप लोगों को ध्यान रखना है। कुछ पुरस्कार जो विजेता हैं वो इस प्रकार से है, जैसा कि हमने कहा 1954 में सबसे पहले किसको मिला था, ये सी राजगोपालाचारी को मिला था।
ये भारत के अंतिम गवर्नर जनरल भी थे, ठीक है, और ये स्वतंत्रता सेनानी थे। डॉक्टर सी वी रमन को मिला था, ये भौतिक विज्ञानी थे। डॉक्टर राधाकृष्णन दार्शनिक होने के साथ साथ भारत के पहले उपराष्ट्रपति और दूसरे राष्ट्रपति थे। 1955 में किसको मिला था? जवाहरलाल नेहरू जी को मिला था। स्वतंत्रता सेनानी थे, लेखक थे, भारत के पहले प्रधानमंत्री थे। भगवान दास स्वतंत्रता सेनानी, दार्शनिक, शिक्षाविद। एम विश्वेश्वरैया 1957। तो सबसे पहले आप अगर सारे तो अब याद करने में काफी टाइम लगता है, लेकिन अगर आप पूरे कर सकते हैं वेल एंड गुड, अगर नहीं कर सकते हैं तो जो प्रथम वाले हैं या जो कुछ विशिष्ट हैं उनको आप लोगों को जरूर याद कर लेना है, ठीक है। 1957 में किसको मिला था? गोविंद बल्लभ पंत जी को मिला था। अब कई बार इस तरह के हो जाता है कि गोविंद बल्लभ पंत जी को किस चीज के लिए मिला था, ठीक है, क्वेश्चन आ सकता है। 1954 में धोंडो केशव कर्वे समाज सुधारक थे, शिक्षक थे। मीन्स इनको अगर समाज सुधारक के रूप में देखें और शिक्षक के रूप में देखें तो तब इन्होंने कुछ उत्कृष्ट काम किया, इसलिए इनको ये पुरस्कार मिला है, भारत रत्न मिला है। 1961 विधान चंद्र रॉय चिकित्सक, राजनीतिज्ञ और सामाजिक कार्यकर्ता। उसके बाद पुरुषोत्तम दास टंडन राजर्षि शीर्षक और इनका था, स्वतंत्रता कार्यकर्ता थे और राजनीतिज्ञ थे। 1962 राजेंद्र प्रसाद जी को मिला था, न्यायविद थे और स्वतंत्रता सेनानी, भारत के पहले राष्ट्रपति। 66 में देखिए, अब यहाँ पे आप लोगों का कीवर्ड आ जाता है, ये आप लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है। प्रथम मरणोपरांत पुरस्कार विजेता कौन थे? तो 1966 में उनको मिला था, ठीक है, ये लाल बहादुर शास्त्री जी को मिला था, स्वतंत्रता सेनानी और भारत के दूसरे प्रधानमंत्री थे। और मुझे लगता है कि ये सबसे डिजर्विंग कैंडिडेट मेरे नज़र में है लाल बहादुर शास्त्री जी। और 1971 ये भारत के थे, तीसरी प्रधानमंत्री थी इंदिरा गांधी जी। 1980 मदर टेरेसा सामाजिक कार्यकर्ता, मिशनरीज ऑफ charity की स्थापना की थी इन्होंने और एक कैथोलिक नन थी। ओके, क्रिश्चियन में भी दो तरह की कैटेगरी होती है, एक कैथोलिक होती है, एक प्रोटेस्टेंट होते हैं, ठीक है। तो आप मान सकते हैं कि दो कैटेगरी है, तो उसमें से एक कैटेगरी क्या थी, कैथोलिक, तो एक कैथोलिक नन थी। 1987 खान खान अब्दुल गफ्फार खान, इनका नाम जो था सीमांत गांधी के नाम से इनको जाना जाता है। 1990 बी आर अंबेडकर जी को दिया गया था, अस्पृश्यता के खिलाफ योद्धा और भारतीय संविधान के मुख्य वास्तुकार। नेल्सन मंडेला, ये दक्षिण अफ्रीका के गांधी इनको कहा जाता है, इनको भी दिया गया था 90 में ही। 1997 डॉक्टर एपीजे अब्दुल कलाम जी को दिया गया था, ठीक है। आ, तो आप लोग याद रख सकते हैं, ये भी आप लोगों का काफ़ी कीवर्ड, आप लोग इसे एज ए कीवर्ड याद रख सकते हैं। 97 में मिला था अब्दुल कलाम जी को, ये वैज्ञानिक थे, भारत के ग्यारहवें राष्ट्रपति थे। 1999 में इनमें प्रोफेसर जो अमर्त्य सेन थे, ये अर्थशास्त्री थे और इनको ये पुरस्कार मिला था। चौदह में किसको मिला? सचिन तेंदुलकर को मिला, सी एन राव को मिला, ये रासायनिक और वैज्ञानिक थे। मदन मोहन मालवीय पंद्रह, दो हज़ार पंद्रह में ये मिला था। और अटल बिहारी वाजपेयी जी को तीन कार्यकाल तक ये भारत भारत के प्रधानमंत्री रहे। और 2019 में प्रणब मुखर्जी को दिया गया था, ये तेरहवें राष्ट्रपति थे। भूपेन हजारिका ये असम के गायक, गीतकार, संगीतकार थे, ठीक है। तो ये ये आप लोगों का इंपॉर्टेंट है, आप लोग इसे याद रख लीजिएगा। नानाजी देशमुख सामाजिक कार्यकर्ता थे। चलिए अब बात करते हैं हम पद्म पुरस्कार की। ये पुरस्कार 1954 में शुरू किए गए थे, ठीक है। ये आप लोगों को याद रखना है, 54। कौन कौन से क्षेत्र हैं जिसमें ये दिया जाता है? खेल, कला, सामाजिक कार्य, सिविल सेवा, साहित्य और शिक्षा, सार्वजनिक मामले, विज्ञान, प्रौद्योगिकी, व्यापार और उद्योग आदि में अगर असाधारण सेवाएँ हैं उसके लिए दिया जाता है। पुरस्कार विजेताओं की घोषणा हर साल गणतंत्र दिवस पर की जाती है। तो ये भी आप लोगों का कीवर्ड है कि ये कब घोषणा की जाती है। पद्म पुरस्कार तीन बार को छोड़कर हर साल दिए जाते रहे हैं। कब कब नहीं दिए गए उन्हें आप याद रख लीजिए, नाइनटी सेवेंटी सेवन, एट्टी और नाइन्टी थ्री टू नाइन्टी सेवन के बीच में। तो आप लोगों को ये याद रख लेना है कि यहाँ नहीं दिए गए थे। कुछ नियम जो हैं ये क्या है कि अगर कोई कम डिग्री प्राप्त करता है, अभी हम देखेंगे नीचे हमें इस एक ऑर्डर ऑफ प्रेसिडेंट आप बोल सकते हैं, वरीयता क्रम जो बोल सकते हैं, उनको देखते हैं। तो अगर एक कम डिग्री का प्राप्त करता है तो उसले पिछले सम्मान के पाँच साल या अधिक वर्षों के बाद ही उच्च डिग्री के पुरस्कार से सम्मानित किया जा सकता है। और शायद ही कभी ये मरणोपरांत दिए गए हैं, लेकिन अगर कोई बहुत ही अत्यधिक योग्य हो तो अपवाद भी बनाए जा सकते हैं। मीन्स ये रूल है पुरस्कार देने के। तीसरा, उसमें सार्वजनिक सेवा का तत्व होना चाहिए, तभी ये पुरस्कार उसमें मिलेगा, उत्कृष्टता उसमें होनी चाहिए। डॉक्टर और वैज्ञानिकों को छोड़कर सार्वजनिक क्षेत्र के उपक्रमों में कार्य करने वाले सरकारी कर्मचारी इन पुरस्कारों के लिए क्या नहीं है, पात्र नहीं है। भारत सरकार के अनुसार पुरस्कार तीन श्रेणियों के हैं। पहला है, देखिए मैंने अभी आपको कहा था, ये द्वितीय डिग्री का है, थर्ड डिग्री का है, ये चौथी डिग्री का है, ठीक है। तो पद्म पुरस्कार, पद्म भूषण और पद्मश्री तीन चीज तीन चीजें हैं। आप आ जाते हैं पद्म विभूषण के बारे में। ये दूसरा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है, पहला भारत रत्न है और इसमें एक प्रशस्ति पत्र दिया जाता है, एक पदक दिया जाता है, बीच में कमल का फूल होता है और अग्रभाग पर देश सेवा शब्द उभरा रहता है। तो अगर ये पूछा जाए कि क्यों कौन से में देश सेवा शब्द लिखा जाता है तो पद्म विभूषण है। पद्म भूषण या वैश्विक परिदृश्य में भारत की प्रतिष्ठा में योगदान देने वालों के लिए भारत सरकार द्वारा दिया जाने वाला ये तीसरा सर्वोच्च नागरिक पुरस्कार है। भारत के राष्ट्रीय भारत के राष्ट्रपति सॉरी मार्च या अप्रैल में राष्ट्रपति भवन में आयोजित एक विस्तृत समारोह में, अब देखिए कब देते हैं ये, मार्च या अप्रैल में माह में, ठीक है। तो ये भी आप लोगों का कीवर्ड बन जाता है।
पद्मश्री यह भारत सरकार का चौथा नागरिक पुरस्कार है और किस किस क्षेत्र में दिया जाता है? कला, साहित्य, खेल, राजनीति, उद्योग, चिकित्सा, सामाजिक सेवा आदि में ये दिया जाता है। यहाँ पर किसी को नकद राशि नहीं दी जाती है, एक प्रमाण पत्र दिया जाता है और इसमें तीन पत्तों वाला एक फूल होता है और उसके साथ में एक प्रमाण पत्र, ठीक है। और पर यह पद्म कमल बना रहता है। देवनागरी लिपि में आ, श्री या सुश्री लिखा रहता है। वीरता पुरस्कार वीरता पुरस्कार जो है ये सशस्त्र सेनाओं के उन सदस्यों को दिए जाते हैं जिन्होंने बहुत ही बहादुरी और वीरता दिखाई हो। और इसमें कौन कौन से हैं वरीयता क्रम में देख लेते हैं। यहाँ सबसे ऊपर आपको परमवीर चक्र, अशोक चक्र, महावीर चक्र, कीर्ति चक्र, वीर, वीर चक्र और फिर आता है शौर्य चक्र। परमवीर चक्र, महावीर चक्र और वीर चक्र इस श्रेणी के पहले तीन पुरस्कार हैं जो स्वतंत्र का स्वतंत्रता के बाद स्थापित किए गए हैं, ठीक है। तो ये भी आप लोगों का कीवर्ड है। तीन वीरता पुरस्कार 1952 में शुरू की गए शुरू किए गए थे। बाद में अशोक चक्र, कीर्ति चक्र और शौर्य चक्र नाम दिए गए थे। गणतंत्र दिवस और स्वतंत्रता दिवस में पर यह सम्मान साल में दो बार दिए जाते हैं, साल में दो बार, ठीक है। ये भी आप लोगों का क्या है, कीवर्ड है। भारत में वीरता पुरस्कारों को दो प्रकारों में विभाजित किया जाता है, युद्ध समय पुरस्कार और शांति के समय पुरस्कार। वॉर टाइम अवार्ड के अंतर्गत आने वाले पुरस्कार और या सम्मान इस तरह से हैं। पहला है परमवीर चक्र, वीरता के लिए भारत का सर्वोच्च पुरस्कार है। महावीर चक्र यह सबसे बड़ा वीरता पुरस्कार है दूसरा, और तीसरा सबसे बड़ा है आपका वीर चक्र। पीस टाइम अवार्ड के अंतर्गत जो शांति के समय जो अवार्ड मिलते हैं उसमें अशोक चक्र और कीर्ति चक्र आते हैं, ठीक है। ये शांति काल का सर्वोच्च वीरता पुरस्कार। तो क्वेश्चन इसी तरह से आएगा आपका कि जो शांति काल का सर्वोच्च वीरता पुरस्कार है वो कौन सा माना जाता है या कौन सा है, वो है आपका अशोक चक्र। इस तरह से आप लोगों को क्वेश्चन फॉर्म हो सकता है। कीर्ति चक्र युद्धकालीन वीरता पुरस्कारों में से महावीर चक्र पुरस्कार के बराबर है। यह शांतिकाल के वीरता पुरस्कारों की वरीयता क्रम में दूसरा पुरस्कार है। शौर्य चक्र, शौर्य चक्र वीर चक्र के बराबर एक शांतिकालीन वीरता पुरस्कार है। यह साहसी कार्रवाई, दुश्मन के खिलाफ लड़ाई के सीधी कार्रवाई के बिना के बिना आत्मबलिदान के कार्य के लिए एक भारतीय सैन्य अलंकार करण पुरस्कार है। अब इसमें देखते हैं परमवीर चक्र, महावीर चक्र और जो वीर चक्र हैं, इसमें अगर हम इसको थोड़ा सा अगर इस पूरी सीरीज को देखें तो परमवीर चक्र भारत का ये सर्वोच्च सैन्य सम्मान है। वैसे हम सारी चीज़ें देख चुके हैं। इसमें महावीर चक्र ये द्वितीय बड़ा सैन्य है सैन्य सम्मान है। उपस्थिति में वीरता के कार्य के लिए बल प्रदान किया जाता है। ये ज़मीन पर हो या समुद्र या हवा में, तीसरा सबसे बड़ा सैन्य अलंकरण है। ये सारी चीज़ें हम ऊपर पढ़ चुके हैं जो ये लिस्ट है। लेकिन अगर आप लोग एक मीन्स एक जिस्ट में पढ़ना चाहते हैं तो आप इसे पढ़ सकते हैं। कांस्य पदक पर केंद्र में राज्य प्रतीक के साथ इंद्र के वज्र की चार प्रतियाँ उभरी हुई है, तो आप लोग याद रखेंगे इसमें कौन सा इंद्र का वज्र है। जबकि इसमें आ, मानक चांदी से बना हुआ, देखिए ये कांस्य का बना होता है, ये मानक चांदी का बना होता है और फाइव पॉइंट वाला जो हेराल्डिक जो सितारा है वो उभरा रहता है। आ, ये पदक जो है one two three by eight inch गोलाकार रजत पदक है। एक पाँच कोणीय तारा जिसमें केंद्र चक्र है, केंद्र में एक चक्र है, इस पर गुंबददार सोने का राज्य प्रतीक है। परमवीर चक्र शब्द पीछे पीछे की तरफ़ हिंदी और अंग्रेज़ी दोनों में उभरा हुआ है और दोनों संस्करणों को दो कमल के फूलों से अलग किया गया है। ओके, इसमें जो रिबन है वो सादे बैंगनी रंग का है। तो थोड़ी बहुत अगर आप डिटेल इसका कर लेंगे तो आप इजीली सारे क्वेश्चन कर सकते हैं। हिंदी अंग्रेज़ी दोनों में उभरा हुआ है और कमल के फूल दोनों संस्करणों को अलग अलग करते हैं। वीर चक्र में गहरा नीला और आधा नारंगी केसरिया है। गहरा नीला 16 मिलीमीटर का होता है और केसरिया भी 16 मिलीमीटर का होता है। यदि मरणोपरांत पुरस्कार दिया जाता है तो प्राप्तकर्ता या प्राप्तकर्ताओं के परिवारों को प्रति माह तीन हज़ार रुपये का मुआवजा दिया जाता है। यदि पुरस्कार में एक या और पुरस्कार जोड़ा जाता है तो प्राप्तकर्ताओं उनके परिजनों को समान राशि के प्रति माह में चौबीस सौ रुपये मिलते हैं और मरणोपरांत पुरस्कार दिया जाता है तो प्राप्तकर्ता को सत्रह सौ रुपये। तो आप लोगों को इस तरह से तीन हज़ार, चौबीस सौ और सत्रह सौ याद रखना है, ठीक है। और इसके आगे चलते हैं राष्ट्रीय फ़िल्म पुरस्कारों के बारे में, अन्य जो पुरस्कार हैं उसमें देखते हैं। इनकी भी शुरुआत कब हुई थी? 1954 में हुई थी। 1973 में फ़िल्म महोत्सव निदेशालय को इन पुरस्कारों को आयोजन के लिए जिम्मेदार बनाया गया था। सरकार एक राष्ट्रीय चैनल चयन पैनल नियुक्ति कर, नियुक्त करती है जो विशेषता विजेताओं का फैसला करती है। फिर इसमें भारत के राष्ट्रपति ही इस इन पुरस्कारों को देते हैं, ये आप लोगों को ध्यान देना है। यह पुरस्कार न केवल भारतीय बॉलीवुड सिनेमा सर्वश्रेष्ठ दिया जाता है बल्कि क्षेत्रीय श्रेणियों के सर्वश्रेष्ठ फ़िल्मों को भी दिया जाता है। अब इसमें पाँच श्रेणियाँ हैं जिनको आप लोगों को देख लेना है। स्वर्ण कमल गोल्डन लोटस पुरस्कार, सर्वश्रेष्ठ फीचर फ़िल्म, सर्वोत्तम दिशा, सर्वो सर्वश्रेष्ठ बाल फ़िल्म, संपूर्ण मनोरंजन प्रदान करने वाली सर्वश्रेष्ठ लोकप्रिय फ़िल्म, सर्वश्रेष्ठ नवोदित निर्देशक के लिए इंदिरा गांधी पुरस्कार। रजत कमल या सिल्वर लोटस पुरस्कार, इसमें 25 प्रमुख श्रेणियाँ हैं।
सर्वश्रेष्ठ फीचर फ़िल्म आदि। अब इसके बाद आती है संविधान के आठवीं अनुसूची, आठवीं में निर्दिष्ट भाषाओं में सर्वश्रेष्ठ फीचर फ़िल्म जैसे हिंदी, बंगाली सहित बारह जो श्रेणियाँ हैं उनमें दिया जाता है। भारत की अनुसूची आठवीं में निर्दिष्ट भाषाओं के अलावा अन्य भाषाओं में निर्दिष्ट सर्वे, सर्वश्रेष्ठ फीचर फ़िल्म जैसे अंग्रेज़ी, भोजपुरी कोकबोरोक, मोनपा और तुलु सहित पाँच श्रेणियाँ इसमें हैं। भारतीय जो राष्ट्रीय फ़िल्म पुरस्कारों में बहुत प्रतिष्ठित Dada Saheb Phalke life time achievement पुरस्कार भी शामिल है और जो उन लोगों को प्रदान किया जाता है जिन्होंने अपना पूरा करियर भारतीय सिनेमा में योगदान देने में बिताया है। इसके बाद आता है साहित्य अकादमी पुरस्कार, साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। ये आपका 1954 में ही इसको भी स्थापित किया गया था और पूरी जो राष्ट्रीय साहित्य अकादमी जो है उसके द्वारा दिया जाता है। यह हर साल उन लोगों को दिया जाता है जो साहित्यिक योग्यता हासिल करते हैं और 24 भाषाओं में ये दिया जाता है 24 भाषाओं में इसको दिया जाता है। अपने कार्यों, गद्य और कविता में प्रकाशित करने के नए रुझान पैदा किए हैं। इसमें जो सूचीबद्ध आपकी 22 भाषाएँ हैं उसके साथ साथ में अंग्रेज़ी और राजस्थानी को भी उन भाषाओं के रूप में मान्यता दी गई है। इस पुरस्कार में एक लाख का नकद पुरस्कार दिया जाता है। एक पट्टिका शामिल की दी जाती है। देवनागरी लिपि में साहित्य लिखा रहता है। बहुत प्रसिद्ध भारतीय फ़िल्म निर्माता सत्यजीत रे ने इस पट्टिका को डिज़ाइन किया था। तो आप सपोज़ कीजिए आपको क्वेश्चन आ जाए कि सत्यजीत रे किसने इसको डिज़ाइन किया था, तो वो सत्यजीत रे थे। आगे चलते हैं कुछ और, जैसे साहित्य अकादमी फेलोशिप होती है और अकादमी फेलोशिप नाम की एक प्रतिष्ठित फेलोशिप भी प्रदान करती है। अकादमी द्वारा दिया जाने वाला यह सर्वोच्च सम्मान है जहाँ वे अध्येताओं और मानव अध्येताओं का चयन करते हैं। केवल साहित्यिक कला में उत्कृष्ट योगदान के कारण चुना जाता हुआ जो व्यक्ति रहता है उनके लिए फेलोशिप बनाई गई है। साहित्य अकादमी का सदस्य बनना साहित्य अकादमी पुरस्कार प्राप्त करने से भी बड़ा सम्मान है। इसके बाद आ जाता है भाषा सम्मान। यह भी साहित्य अकादमी द्वारा ही दिया जाता है। इसमें चौबीस जो भाषाएँ हैं हमारी उसके उसके लिए दिया जाता है और इसमें एक लाख का नकद पुरस्कार है और बाकी पट्टिका तो है ही। अनुवाद पुरस्कार ये भी चौबीस भाषाओं में दिया जाता है। इसमें पचास हज़ार का नकद पुरस्कार है। इसमें अगर आप प्राचीन और मध्यकालीन साहित्य का अनुवाद करते हैं तो आप लोगों को ही मिलेगा। ज्ञानपीठ पुरस्कार, यह ज्ञानपीठ पुरस्कार या ज्ञान की सीट के रूप में दिया जाता है और इसकी स्थापना आप लोगों को ध्यान में रखनी है कि 1961 में भारतीय ज्ञानपीठ द्वारा की गई थी जो जैन परिवार द्वारा संचालित एक ट्रस्ट ट्रस्ट था, ठीक है। और जो समाचार पत्र द टाइम्स ऑफ़ india की स्थापना के लिए प्रसिद्ध था। यह उन भारतीय नागरिकों को दिया जाता है जो अनुसूची में जो 22 भाषाओं में से और एक अंग्रेज़ी साहित्य में लिखते हैं। 11 लाख के नकद पुरस्कार के अलावा विजेता को देवी सरस्वती की एक कांस्य प्रतिमा भी दी जाती है। तो इसमें आप लोगों को ध्यान रखना है कि इसमें 22 23 भाषाएँ हैं, ये इंपॉर्टेंट है इसमें। 23 भाषाएँ कौन सी है? 22 तो हैं ही, साथ में जो अनुसूची आठ में है, एक अंग्रेज़ी में भी दिया जाता है। उसके बाद आता है सरस्वती सम्मान। ये भी अनुसूची आठ में 22 भाषाओं में उत्कृष्ट गद्य और पद्य साहित्य अगर कोई रचना करता है तो उसमें दिया जाता है। और इसके बाद में भारत के सर्वोच्च साहित्यिक पुरस्कारों में से इसे एक माना जाता है। ये 1991 में के के बिरला फाउंडेशन द्वारा की गई थी। इसमें 15 लाख एक प्रशस्ति पत्र और एक पट्टिका शामिल है। उसके बाद आता है व्यास सम्मान। व्यास सम्मान 1991 में प्रदान किया गया था। इसमें आप लोगों को ढाई लाख रुपए मिलता है। आ, और इसमें आप ये समझिए कि साहित्यिक जो कृति हिंदी में होनी चाहिए, ठीक है, हिंदी भाषा में होनी चाहिए, पिछले दस वर्षों में प्रकाशित हुई हो। उसके बाद आ जाता है दादा साहेब फाल्के पुरस्कार। आपने काफ़ी बार सुना होगा ये वाला नाम। 1969 में इसे शुरू किया गया था। और जो दादा साहेब फाल्के पुरस्कार है वो दादा साहेब फाल्के nineteen eighteen seventy two nineteen forty four की स्मृति में ये भारतीय सिनेमा का सर्वोच्च पुरस्कार है, जो कि एक फ़िल्म निर्माता थे। उन्होंने पहली पूर्ण लंबाई वाली फीचर फ़िल्म राजा हरीशचंद्र, तो आप लोगों को ये भी याद रखना है, 1913 में शुरुआत मीन्स ये आ, की गई थी, ये मूवी बनाई गई थी और यह फ़िल्म समारोह निदेशालय द्वारा प्रदान किया जाता है। इस पुरस्कार में स्वर्ण कमल, गोल्डन लोटस पदक और 10 लाख का नकद पुरस्कार दिया गया है। अंतर्राष्ट्रीय शांति शांति निरस्तीकरण और विकास के लिए इंदिरा गांधी पुरस्कार दिया जाता है। ये इंदिरा गांधी मेमोरियल फंड द्वारा प्रस्तुत पुरस्कार है। अंतर्राष्ट्रीय निरस्तीकरण और विकास के क्षेत्र में विशिष्ट योगदान के लिए दिया जाता है। उसके बाद आ जाते हैं शांति स्वरूप भटनागर पुरस्कार। ये विज्ञान और प्रौद्योगिकी के लिए शांति स्वरूप भटनागर जो एसएसबी भारत में एक विज्ञान का विज्ञान के लिए ये पुरस्कार है। वैज्ञानिक औद्योगिक अनुसंधान परिषद सी एस I R द्वारा जीव विज्ञान, रसायन विज्ञान, पर्यावरण विज्ञान, इंजीनियरिंग में व्यवहारिक और मौलिक उल्लेखनीय उत्कृष्ट अनुसंधान के लिए प्रतिवर्ष दिया जाता है। गणित, चिकित्सा और भौतिकी आप लोगों को याद रखना है। ये बहुविषयक विज्ञान में सर्व सबसे प्रतिष्ठित पुरस्कार है।
उसके बाद आ जाते हैं आगे और पहली बार इसको 1958 में दिया गया था और ये जो थे वैज्ञानिक और औद्योगिक अनुसंधान परिषद के संस्थापक निदेशक शांति स्वरूप भटनागर के नाम पर इसको दिया गया है। ध्यानचंद पुरस्कार ये खेल कूद के लिए दिया गया जाता है। 2002 में इसे शुरुआत की गई थी और इसके पहले जो थे विजेता वो थे अशोक दीवान, शाहूराज बिराजदार और अपर्णा घोष हैं। अर्जुन पुरस्कार 1961 में दिया गया है, खेल मंत्रालय द्वारा दिया जाता है और विभिन्न प्रकार के खेलों के लिए इसको दिया जाता है। द्रोणाचार्य जो पुरस्कार है वो खेल कूद में दिया जाता है। 85 में इसको शुरुआत किया गया था, तो आप एक लिस्ट बनाते हुए चलिए, उनके आगे इनको लिखते चलिए और फिर लिस्ट को आप रटना शुरू कर दीजिए। खेल मंत्रालय द्वारा दिया जाता है, खेल प्रशिक्षकों को दिया जाता है सिर्फ, और इसमें सबसे पहले किसको मिला था? भालचंद्र भास्कर भागवत, ओम नाम्बियार और ओम प्रकाश भारद्वाज को दिया मिला था। मूर्ति देवी पुरस्कार, मूर्ति देवी पुरस्कार साहित्य के क्षेत्र में दिया जाता है। 1983 में इसकी शुरुआत हुई थी। सबसे पहले जो विजेता थे वो सी के नागराज राव थे। दादा साहब फाल्के पुरस्कार, ये हम ऊपर इसको डिस्कशन कर चुके हैं, 1969 में शुरू किया था और सबसे पहले मिला था देवकी रानी को। प्रित्जकर वास्तु वास्तुकला पुरस्कार जो है वो आर्किटेक्ट के क्षेत्र में आप लोगों को दिया जाता है, तो पूछा जा सकता है कौन से क्षेत्र में दिया जाता है। 1979 में इसकी शुरुआत हुई थी और फिलिप जॉनसन को ये सबसे पहले मिला था। ग्रैमी जो है आप लोगों को पता ही होगा, ये संगीत के आ, संगीत उद्योग में उत्कृष्ट उपलब्धि के लिए दिया जाता है। 1959 में शुरू किया गया था। रिकॉर्ड ऑफ द ईयर पहले रिसीवर नेल ब्लू डिम्पटो डी ब्लू वो ला रहे थे और एल्बम ऑफ द ईयर के पहले रिसीवर पीटर गन का म्यूजिक था। Song of the year Nel Blu Dipinto di Blu वो ला रहे, ठीक है, ये आ, कुछ english सॉन्ग्स है। एबल पुरस्कार, एबल पुरस्कार गणित के क्षेत्र में, ठीक है, ये ध्यान रखना आप लोगों को, गणित के क्षेत्र में दिया जाता है। 2002 में शुरुआत की गई थी। श्रीनिवास वरदान इसके पहले विजेता थे और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर पहले विजेता जीन पियरे सेरे थे 2003 में। इसके बाद आ जाता है लाल बहादुर शास्त्री राष्ट्रीय पुरस्कार। इसकी शुरुआत कब की जा की, की गई थी? 2000 में की गई थी और पहले पहला पुरस्कार प्रोफेसर सी के प्रहलाद को मिला था। फुकुओका पुरस्कार ये जो है ये एशियाई संस्कृति के संरक्षण और निर्माण के लिए ये दिया जाता है और ये फुकुओका जापान शहर द्वारा स्थापित एक पुरस्कार है। इसमें तीन श्रेणियां हैं, भव्य पुरस्कार, अकादमिक पुरस्कार और कला और संस्कृति पुरस्कार। प्रमुख भारतीय विजेता कौन से? रोमल थापा 1997, अमजद अली खान 19 सॉरी 2004 और रामचंद्र गुहा 2015, ए आर रहमान 2016, तीजन बाई 2018। तो ये आप लोगों के कुछ महत्वपूर्ण पुरस्कार हैं, उनके साथ के नोट्स हैं। तो अगर आप आप लोगों को वैसे एम सी भी इसका क्रिएट करके मैं दूँगा, लेकिन आप लोग एक बार इसे रटिए और होपफुली कि आप एमसीक्यूज़ में अच्छा करेंगे। एमसीक्यूज़ में आप लोग डेली कहीं ना कहीं एमसीक्यूज़ करते रहिए, उससे आप लोगों को अपनी प्रेपरेशन का जो लेवल है वो भी आप लोगों का पता चलता रहेगा। तो मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर।